दिल्नी के फिल्मे स्तान की कहानी कहीं राची के अप्रबजार की गल्यों में न घट जाए हाई कोट ने अप्रबजार की गल्यों में बने बहुमंजली इमार्तों में पार्किंग की सुब्दा बहाल करने का दिया था निर्देश नगरनिगम ने उपचारिकताय पूरी करते वोई सिर्फ अंडर कंस्ट्रक्शन मामला किया दर्ज राजधानी के अपरबजार की संक्री गलियां भी दिली की फिल्मिस्तान की अगलगी की घटनाओं का सबब बन सकती है हाल ही में फिल्मिस्तान में अगलगी की घटना में 42 से अधिक लोगों की दम गूटने से मौत हो गई थी जारकन हाई कोट ने रिट याचकाग चारहर 619 ऑफ 2018 पर आदेश देते वे कहा कि अपर बजार की रंगरेज गली, दिन बंदू लेन, सोनार पटी, सुरेश बावो स्ट्रीट और अन्य संगरी गलियों में बनी बहुमंजिर इमार्तो कहें भी पार्किंग की कोई वेवस्था नहीं है इसमें बेसमेट भी वेवसाईक दुकाने बनाई गई है, जो अबैद है, यह राजधानी का सबसे व्यस्तम इलाका है यहां परते एक दिन करोर रूपय का वेवसाई होता है, कहने को यहां बालाजी मॉल, मित्रा मार्केट, बीके विजाय एंड ब्रदर्स, वीना बस्त्राले और अन्य मार्केट है यहां तक ही ठोक वस्त विग्रेता संग का कार्याला भी, ऐसे ही एक मार्केट कॉम्प्लेक्स पर चल रहा है अपर बजार की संग्री गलियों में ना तो फायर बिग्रेट की गारियां गुस पाएगी, और नहीं कोई बड़ा हाथसा होने पर कोई बचाओ या राहत कारे चलाया जा सकेगा बुद्धी जीवियों ने इसको देखते हुए अधिवक्तर राजीव कुमार के जड़िये हाइकोट में रिट याजका भिदार की थी हाइकोट ने याजका पर शुनवाई करते हुए नगर निगम की अधिकारियों से ऐसे मार्केट की तलास कर उस पर कारवाई करने का आदेश दिया था पर हुआ क्या सिर्फ यूसी केस या खाना पूर्ती बन कर रह दे टॉन प्लानर मनोश कुमार कहते हैं कि हमने केस कर दिया उधर चैंबर के फूर्व अध्यक्ष अंचल किंगर का कहना है कि अपर बजार की संक्री गलियों में एक हजार से अधिक दुकानदार हैं इनमें सतर से अधिक बहुमंजिले मार्केट हैं इनमें कहीं भी पार्किंग की सुद्रिट ब्यवस्था नहीं है हम पर तो सरकार ने केस कर दिया है हम क्या कर सकते हैं